हेलो फ्रेंड्स, Maya Ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज हम आपके लिए नाश्ता की रेसिपी लेके आए हैं। इस नाश्ते को हम सूजी से बनाएँगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए हम एक कप सूजी लेंगे, मतलब कि रवा लेंगे। एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालिए। और इसमें हम थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल देंगे, एक छोटी चम्मच। आधा कप हम दही डाल रहे हैं, फ्रेश दही ली है मैंने। अगर दही खट्टी है तो क्वांटिटी थोड़ी कम कर लीजिए। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका थिक बैटर लगाएँगे, जैसा कि हम पकौड़े के लिए लगाते हैं, बस हमें उसी तरह का बैटर लगाना है। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे, इससे ये सूजी फूल जाएगी। तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने ये दूध पे ढकने वाली जाली ली है, इसको हम थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि हमें नाश्ता स्टीम करना है। अगर आपके पास वो जाली नहीं है तो आप प्लेन इस तरह से प्लेट भी ले सकते हैं। तो हम जाली को ग्रीस करके हमने कढ़ाई में रख दी है। कढ़ाई में दो ग्लास पानी डाला, पानी में उबाल आ गया है और मैंने जाली रख दी है, कवर कर दिया है। अब देखिए पंद्रह मिनट बाद सूजी फूल गई है। इसमें मैंने one four teaspoon baking soda डाला है। एक चम्मच पानी डाल के इसको एक्टिवेट किया और अच्छे से मिक्स कर दिया। सूजी अब एकदम हल्की हो गई है, फ्लफी हो गई है अच्छे से। अब इसमें हम थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। धनिया पत्ती को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा रेडी हो गया है। तो अब इसको हम रख देते हैं और गैस की तरफ चलेंगे। देखिए पानी में उबाल आ गया है और ये गर्म हो गया है। तो अब इसमें हम छोटी-छोटी सी पकौड़ी बनाएँगे। जाली पे रखेंगे इस तरह से बना के। बस जितनी सोयाबड़ी की होती है बस उसी साइज की हमें पकौड़ी बनानी है, छोटी-छोटी सी। आप चाहें तो इसको चम्मच से भी बना सकते हैं, हाथ से थोड़ा इजी लगता है बनाना। मैंने सारी बड़ियाँ बना ली हैं। अब इसको हम कवर करके 10 मिनट तक स्टीम करेंगे। 10 मिनट हो गए हैं तो अब इनको हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से फूल गई हैं, स्पंजी एकदम से हो गई हैं, बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपक रही हैं। तो अब हम फ्लेम को ऑफ करके और जाली को बाहर निकाल लेते हैं। इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडी हो जाएँगी तो हम सारी बड़ियाँ निकाल लेंगे। तो देखिए आसानी से छूट रही हैं। तो सारी बड़ियों को हम निकाल लेंगे और फिर हम इनको शैलो फ्राई करेंगे। बहुत ही स्पंजी बनी है बढ़िया। ये देखिए इसका स्पंज देखिए कितनी सॉफ्ट है। आप चाहें तो इसी तरह से इसको चटनी के साथ खा सकते हैं, नारियल की चटनी या मूंगफली की चटनी से एंजॉय कर सकते हैं। और हम इसको और भी टेम्पटिंग बनाने के लिए इसको हम शैलो फ्राई करेंगे।
दो चम्मच मैंने ऑयल डाला है। ऑयल को अच्छे से पैन में फैला लिया है। अब इसमें हम सूजी की बनी हुई बड़ियाँ डालेंगे और इनको हम अलटते पलटते हुए अच्छा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। बहुत ही डिफरेंट नाश्ता है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो इस नाश्ते को आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब आप देख सकते हैं बड़ियों का कलर चेंज हो गया है, ये ऊपर से क्रिस्पी हो गई हैं। तो अब इनको हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और मैंने सेम पैन में दो चम्मच ऑयल डाला और इसमें हम दो बड़े चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ डालेंगे। लहसुन को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और इसमें हम एक प्याज को बड़े बड़े पीस में कट करके डाल दिया है। सारी लेयर्स को सेपरेट कर लीजिए प्याज की।
प्याज को मैंने हल्का सा फ्राई कर लिया है। अब इसमें शिमला मिर्च और हरी मिर्च को डाल देंगे। थोड़ा सा इन्हें भी फ्राई करेंगे। बस तीस सेकंड करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। अब इसमें हम सॉस डाल देंगे। तो मैंने एक बड़ा चम्मच रेड चिली सॉस डाला और दो चम्मच मैंने टोमेटो केचप डाल दिया है। एक चम्मच शेजवान चटनी डाल रहे हैं और एक छोटी चम्मच इसमें हम सोया सॉस डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा इसमें हम विनेगर डाल रहे हैं,
एक छोटी चम्मच। अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो कर लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें हम दो से तीन चम्मच पानी डाल रहे हैं। पानी डाल के अच्छे से हम सॉसेस को पका लेंगे और अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ध्यान रखिएगा, नमक सॉसेस में भी होता है और मैंने बड़ियों में भी नमक डाला था और मैंने एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसमें हम सूजी की बड़ियाँ डाल देंगे और बड़ियाँ डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देख के ही मुंह में पानी आ रहा है, इतना ये टेस्टी नाश्ता लगता है। तो नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम कुटी हुई थोड़ी सी काली मिर्च डाल देंगे। आधी चम्मच हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च डाल रही हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नाश्ता बनकर तैयार है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है नाश्ता। तो आप इस रेसिपी को कब बना रहे हैं ज़रूर कमेंट में बताइए। तो चलिए फिर मिलते हैं इसी तरह की एक और नई रेसिपी के साथ।